जन्बत हाबुड के बाबगड छेतर के गाउं कनिया में शुक्रवार की सुबा खेतों में एक विशाल कायज कर दिखने से ग्रामिडों में हरकम्प मच किया आनन फानल में ग्रामिडी कठा हुए और कड़ी मशक्कत के रजगर को पकड़ा इसके बाद ग्रामिडों ने राहत की सांस ली अजगर इतना बड़ा और शक्ती शाली था कि उसे पकड़ने के लिए दो दो रस्यों का सहारा लेना पड़ा बाबगर के गाओं कनिया में मोहन शर्मा और वेद शर्मा के गन्ये के खेत हैं खेतों में ग्रामिड काम कर रहे थे सुबा करीब साड़े आठ बजे विशाल अजगर दिखने पर गाओं में अफरात अफरी की स्तिति बन गई इसके बाद मोहन शर्मा ने वन्मिभाग के दरोगा संजीब कुमार को मामले से अफगत कराया सुजना बागर वनकर्मी रवी मौके पर पहुँचे और अजगर को देखकर सभी के होश उड़ गए अजगर को पकड़ने के लिए वन्मिभाग और ग्रामीडों ने सायूकत अभ्यान चलाया और कड़ी मशक्कत के पश्चाथ करीब ओने बारा बजे अजगर को पकड़ लिया जिसके बाद सभी ने राहत की सांस ली मोहन शर्मा ने बताए कि इतना विशाल अजगर छेतर में निकलने से ग्रामीडों में धहशत की स्थिती बनी हुई है फिलाल गाओं में और अजगरों के निकलने की संभावन से भी इंकार नहीं किया जा सकता अजगर को पकड़ने के लिए ग्रामीड रोहित राहुल शिवम विकास पंकज आधी ग्रामीडों ने सहयोग किया ऩर में पंकपरिए के लगो के लिए लोहिते हैं कि टुम से धूओर अंधर को जगावनाउ में से गह ब्रामीडों कि थो अजबस्धिती eternग झाल झाल झाल